जिस सीमा में उन्नीस सौ बासठ के बाद खून का एक भी कतरा नहीं गिरा था, उस बॉर्डर पर 15 जून को हुई एक झड़प में भारतीय सेना के 20 जवान शहीद हो गए हैं। लेकिन इस वक्त भी चीन अपनी चालबाजी से बाज नहीं आ रहा है। गलवान घाटी में हुई खूनी झड़प के बाद चीन ने एक वीडियो जारी किया है। इस वीडियो में चीनी सेना ऊंचे पहाड़ों पर युद्ध अभ्यास करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब चीन के इस वीडियो को जारी करने का कारण क्या है? तो दोस्तों, आज हम आपको ये बताएंगे कि, कि क्या चीन भारत के खिलाफ युद्ध की तैयारी कर रहा है। गलवान घाटी में चीन द्वारा की गई हरकत ने एक बार फिर से चीन ने उन्नीस सौ बासठ की याद दिलवा दी। मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, चीन उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में भी पीठ के पीछे वार किया था। भारत के साथ गलवान घाटी में हुई झड़प में चीन को भी काफी चोट लगी है। इंटेलिजेंस ब्यूरो का कहना है कि चीन के तैंतालीस सैनिकों के साथ एक कमांडिंग की जान गई है, लेकिन चीन ने अपनी सेनाओं की मौत का सबूत मिटा दिया है। चीनी सैनिकों की मौत के बारे में ना तो चीनी मीडिया कुछ बोल रही है और ना ही चीनी सरकार अपनी सेनाओं की मौत के बारे में कुछ बोल रही है। इधर प्रधानमंत्री मोदी ने चीन को करारा जवाब देने के संकेत दे दिए हैं, लेकिन गलवान घाटी में हुई झड़प के बाद भी चीन सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। और तो और चीन अभी भी भारत के साथ माइंड गेम खेलने की कोशिश कर रहा है। हाल ही में भारत और चीन के विदेश मंत्री के बीच वीडियो कॉल पर बात हुई, जिस पर चीनी विदेश मंत्री ने इस मामले पर भारत को जांच करने के लिए कहा है। इस बातचीत के बाद भारत के विदेश मंत्री ने साफ बता दिया है कि इस हमले के पीछे चीन ने पहले से ही प्लानिंग कर रखी थी। उन्होंने कहा कि चीन के पहले हमले से ही पता चल गया कि, कि चीन ने यह हमला पूरी प्लानिंग और तैयारी के साथ किया है। दोस्तों, चीन अभी भी भारत के साथ माइंड गेम खेल रहा है, जिसका जीता जागता उदाहरण है कि चीन के इस माहौल में भी युद्ध अभ्यास का वीडियो जारी करना। गलवान घाटी में चीनी सेना द्वारा भारतीय सेना के बीस जवानों की हत्या के बाद चीन ने भारत के साथ माइंड गेम खेलना शुरू कर दिया है। चीन की सेना आर्मी ने एक वीडियो जारी करके तेजी से सैन्य ताकत जुटाने का प्रदर्शन किया है। इस वीडियो में चीनी आर्मी ने ये दिखाने की कोशिश की है कि कि वो बहुत तेजी से सीमा पर अपने सैनिकों और युद्ध के हथियारों को पहुंचा सका है। दोस्तों, सैटेलाइट तस्वीर से पता चला है कि चीन ने गलवान घाटी में सेना का जमावड़ा बढ़ा दिया है। सैटेलाइट तस्वीरें गलवान घाटी में हुई झड़प के बाद ली गई हैं। ग्लोबल टाइम्स के अनुसार पीपल लिबरेशन आर्मी के हल्के टैंकों ने कम तापमान वाले पहाड़ी क्षेत्रों में अभ्यास किया है। यह अभ्यास ऐसे वक्त पर हो रहा है जब भारत और चीनी सेना के बीच सीमा पर गतिरोध हो रहा है। ग्लोबल टाइम्स के अनुसार पीपल लिबरेशन आर्मी ने तिब्बत के क्षेत्रों में पैदल थल सेना बटालियन ने हाल ही में 4700 मीटर की ऊंचाई पर थल सेना और टैंक द्वारा युद्ध अभ्यास किया गया। इस युद्ध अभ्यास में चीनी सेना ने लंबी दूरी वाली तोपों और हवा में वार करने वाले मिसाइल सिस्टम और एंटी केमिकल वॉरफेयर के साथ ही इस युद्ध को अंजाम दिया। इस युद्ध अभ्यास में टैंकों ने भी हिस्सा लिया और काफी बमबारी की। इस युद्ध अभ्यास के दौरान चीन ने ड्रोन की मदद से भारत की सीमा की रैकिंग की गई। हालांकि चीन इस युद्ध अभ्यास की वीडियो बनाकर भारत को तनाव में लाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चीन को नहीं पता है कि भारतीय थल सेना को पहाड़ों में युद्ध करने की महारत हासिल है। उन्नीस सौ बासठ के बाद से भारत इन पहाड़ों पर युद्ध अभ्यास करते हुए आ रहा है। भारत और चीन के बीच 15 जून को हुई इस झड़प के बाद भी गतिरोध जारी है और ऐसे में इस वक्त पर चीन के युद्ध अभ्यास की वीडियो जारी करने का कारण क्या है? चीन ने ये युद्ध अभ्यास तिब्बत के ऊंचाई वाले इलाकों में किया है, जिससे ये बात जाहिर है कि, कि चीन भारत को बता रहा है कि चीन पहाड़ों पर युद्ध करने के लिए तैयार है। दरअसल पहाड़ी इलाकों में भारत को पूरी दुनिया में माहिर माना जाता है और यह बात चीन भी जानता है, इसलिए चीन युद्ध अभ्यास की वीडियो जारी करके ये बताना चाहता है कि अब चीन भारत के साथ पहाड़ों में युद्ध करने के लिए तैयार है। दरअसल चीन इसी तरह का माइंड गेम खेलता है। इसके बाद साफ जाहिर है कि जिस गलवान घाटी का हक भारत के ऊपर है, उस गलवान घाटी को चीन अपना बता रहा है। 15 जून को हुई खूनी झड़प के बाद चीन ने सीमा पर अपनी सेनाओं को बढ़ा दिया है। हालांकि भारतीय सेना भी इसमें पीछे नहीं है। भारतीय सेना एक इंच भी जमीन चीन सेना को देने के लिए तैयार नहीं है और अब प्रधानमंत्री narendra modi ने भी भारतीय सेना को पूरी छूट दे दी है। इन छूटों के बाद अब भारतीय सेना को चीन पर एक्शन लेने के लिए अब इंतजार नहीं करना होगा। 15 जून को चीनी और भारतीय सेनाओं के बीच जो झड़प हुई थी, उस वक्त भारतीय सेना की संख्या चीनी सैनिकों से कम थी और एक भारतीय सेना के ऊपर 5 चीनी सैनिक थे। फिर भी भारत के इन वीर जवानों ने चीन के 43 सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया और वो भी बिना गोली चलाए। इससे आप पूरी तरह से समझ सकते हैं कि हमारे भारतीय सैनिकों के बीच अपने देश की रक्षा के लिए कितना जज्बा है।